दोस्तों, चैत्र नवरात्रि वह नवरात्रि होती है जिस दौरान माता रानी जी स्वर्ग से धरती पर वास करने आती हैं। धर्मशास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है, चैत्र नवरात्रि के दौरान अगर आप सही तरीके की पूजा साधना क्रिया करते हैं तो कभी भी आपकी पूजा साधना क्रिया खाली नहीं जाती है। माता रानी जी अवश्य ही आपको वरदान देती हैं, अवश्य ही आपको आशीर्वाद देती हैं और आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, दुख हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। और आपकी जो भी मनोकामना होती है, चाहे वो नौकरी संबंधित हो, व्यापार के लिए हो, संतान प्राप्ति के लिए हो, वह चैत्र नवरात्रि के बाद अवश्य ही पूरी होती है। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि इस बार 22 मार्च 2023 से शुरू होगी। इसका समापन 30 मार्च 2023 को होगा। चैत्र नवरात्रि के दौरान हर व्यक्ति पूजा पाठ करेगा, व्रत रखेगा ताकि माता रानी जी का उसको आशीर्वाद मिल सके और उसके जीवन में उसको परेशानियों से मुक्ति मिल जाए और उसकी हर मनोकामना को पूरी हो जाए। इस वीडियो में आज आपको हम बताएंगे कि चैत्र नवरात्रि के दौरान आप किन तरीके के उपायों को करके अवश्य ही माता रानी जी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। चैत्र नवरात्रि के दौरान आपको ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो भूल कर भी आपको नहीं करनी चाहिए। चैत्र नवरात्रि के दौरान किन नियमों का अगर आप पालन करते हैं तो अवश्य ही माता रानी जी आपको आशीर्वाद देंगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, चैत्र नवरात्रि एक ऐसी नवरात्रि होती है जिस दौरान माता रानी जी अवश्य ही आपके द्वार पर आती हैं। इस दौरान माता रानी जी आपके घर पर वास भी करती हैं। और दोस्तों, चैत्र नवरात्रि के दौरान आप थोड़ी सी भी पूजा साधना क्रिया करते हैं, मान के चलिए आप अपने जीवन में जिन भी परेशानियों की वजह से बहुत परेशान थे, तनाव ने जो आपको घेर रखा था, इन तरीके की दिक्कतों से आपको छुट्टी मिल जाएगी और अवश्य ही आप अपने जीवन में उन्नति करेंगे, विकास करेंगे और आपके घर की बरकत होगी। चैत्र नवरात्रि के दौरान कहा गया है हमारे धर्मशास्त्र में, माता रानी जी हर व्यक्ति के घर पर जाती हैं और देखती हैं कहाँ पर भी उनकी पूजा पाठ हो रही है और जिस घर में भी उनकी पूजा पाठ होती है, जिस घर में भी चैत्र नवरात्रि के नियमों का पालन किया जाता है, उस घर में माता रानी जी वास भी करती हैं और उस घर को वरदान भी देती हैं, आशीर्वाद भी देती हैं। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी जी का आपको आशीर्वाद मिले, माता रानी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बरकत करें, उन्नति करें और आपके जीवन में कभी भी आपको कष्ट का मुंह ना देखना पड़े, तो इस वीडियो को अपने ही नहीं अपने पूरे परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक देख लीजिएगा, क्योंकि आज चैत्र नवरात्रि के बारे में हम आपको वो जानकारियां देने जा रहे हैं जो आप लाखों रुपए भी खर्च कर देंगे तब भी आपको जानने को नहीं मिलेगी। और अगर आपने इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक देख लिया तो मान के चलिए दोस्तों, चैत नवरात्रि के दौरान जो हम आपको उपाय बताने आ रहे हैं, यह उपाय आपने कर दिए तो अवश्य ही माता रानी जी का आपको आशीर्वाद मिलेगा और आप अपने जीवन में उन्नति करेंगे, तरक्की करेंगे। मन चाहिए आपकी नौकरी आपको मिल जाएगी, बंद पड़ा व्यापार आपका चल पड़ेगा, आपके घर की बरकत होगी, उन्नति होगी, आप कामयाब होंगे और मान के चलिए दोस्तों, जो भी आपकी मनोकामना होगी वह अवश्य ही पूरी हो जाएगी। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी माता रानी जी के सच्चे भक्त हैं, आप भी चाहते हैं कि माता रानी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपको धन की कभी भी कोई कमी ना हो, आपको जीवन में किसी भी तरीके की परेशानी का सामना ना करना पड़े, पूरे सच्चे मन से, सच्ची श्रद्धा से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माता रानी लिखना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, चैत्र नवरात्रि के दौरान कहा जाता है कि भूल कर भी आपको कुछ ऐसी गलतियां हैं जो नहीं करनी चाहिए।
देखिए, जैसा हम आपको स्टार्टिंग में ही बता चुके हैं कि चैत्र नवरात्रि के दौरान माता रानी जी अवश्य ही आपके घर पर वास करने आती हैं और वो देखती हैं किस घर में उनकी पूजा पाठ का पालन हो रहा है, नियम पूर्वक हो रही है पूजा कि नहीं हो रही है, और अगर सब कुछ सही रहता है तो माता रानी जी आपके घर पर अवश्य ही वास करने आती हैं। लेकिन दोस्तों, जाने अनजाने आप ऐसी कुछ गलतियाँ कर देते हैं जिसकी वजह से माता रानी जी रुष्ट हो जाती हैं और आपके घर से चली जाती हैं। आप पूजा भी करते हैं, पाठ भी करते हैं, नियम पूर्वक व्रत भी रखते हैं, लेकिन फिर भी आपसे कुछ ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं जिसकी वजह से आपकी पूजा संपन्न नहीं। दोस्तों, नवरात्रि के दौरान कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अपने घर से हटा देनी चाहिए और कुछ ऐसे नियम हैं जिनके बारे में आपको जान लेना चाहिए, जिसके बारे में हम आपको एक एक करके बताने जा रहे हैं। इसीलिए आप लोगों से हाथ जोड़ करके विनम्र निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहला नियम तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि नवरात्रि के दौरान पूजा पाठ करते समय महिलाएँ गलती से भी सफ़ेद कपड़े ना पहनें। दोस्तों, इस बात का भी आपको विशेष करके ध्यान रखना होगा कि अगर आप मंदिर जा रहे हैं या घर पे भी पूजा पाठ कर रहे हैं तो काले कपड़े का भी धारण ना करें, वरना आपकी पूजा खंडित हो जाएगी, आपकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। और जो माता रानी जी के आप घर पर चौकी लगा रहे हैं तो बहुत से लोग गलती क्या कर देते हैं, जो चौकी लगाते हैं चौकी के नीचे कागज़ रख देते हैं। दोस्तों, ये बहुत बड़ा पाप है, कभी भी चौकी के नीचे कागज़ वगैरह नहीं रखना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ लाल रंग के कपड़े को रखने के बाद ही उस पर चौकी लगानी चाहिए। अब आपको इस बात का स्मरण रहना चाहिए कि नवरात्रि के इन नौ दिनों तक व्रतधारी को अपना आसन माता जी की चौकी के आगे लगाना चाहिए और वहीं पर आपको सोना चाहिए। दोस्तों, मंदिरों को नवरात्रि के दौरान अकेला कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा अशुभ माना गया है। मतलब इस बात का आप जरा ध्यान रखिएगा कि जो आपकी चौकी है वो आप माता रानी जी के पूजा स्थान के पास ही लगाएं। और दूसरा, नवरात्रि के दौरान दोस्तों घर पे जहाँ भी पूजा स्थान है, जहाँ पर भी आपने चौकी लगाई है दोस्तों, उसको अकेला मत छोड़िएगा। जैसा हम आपको बता चुके हैं, माता रानी जी आपके घर पर वास करने आती हैं और माता रानी जी को आप अगर अकेला छोड़ करके जाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अशुभ होता है। नंबर दो दोस्तों, नारियल हमारे हिंदू धर्म में धन, समृद्धि और मान का सूचक माना जाता है। नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है। नारियल को किसी भी व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि में वृद्धि करने वाला माना जाता है। नारियल का हर मांगलिक कार्य में विशेष महत्व माना गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, माता रानी जी के मंदिरों में नारियल की बलि दी जाती है, तो आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा। माता रानी जी की पूजन में नारियल का इस्तेमाल किस तरीके से करना है, इस बात का आपको ध्यान देना होगा। देखिए दोस्तों, जो नारियल होता है ना, उसका भी इस्तेमाल करने का एक नियम बना हुआ है और नियम किस तरीके से बना हुआ है चलिए वो हम आपको बताते हैं। इस नियम को अगर आप जान लेते हैं तो मान के चलिए दोस्तों, इससे आपका ही लाभ होगा, क्योंकि आप नारियल ले करके आते हैं, माता जी की चौकी के पास रखते भी हैं नारियल, लेकिन अगर आप नारियल को गलत तरीके से रख रहे हैं तो आपकी पूजा खंडित हो जाएगी, आपकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। तो नारियल को पूजा में इस्तेमाल कैसे किया जाता है चलिए आपको हम बताते हैं। देखिए दोस्तों, नारियल दो प्रकार के होते हैं, एक जिस पे जटा होती है, सूखा नारियल होता है, और एक नारियल होता है हरा वाला नारियल। अब सूखे नारियल में भी दो तरीके के नारियल होते हैं, जिसमें एक जटा वाला होता है, एक पानी वाला होता है, एक बिना पानी वाला होता है।
माता रानी जी की पूजा में जटा वाला नारियल जिसमें पानी हो, सिर्फ उसी का इस्तेमाल किया जाता है। उस नारियल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है जिस नारियल में पानी ना हो, और हरा वाले नारियल का तो इस्तेमाल किया ही नहीं जाता है। अब आपको क्या करना है, जटे वाला नारियल लेकर के आना है जिसमें पानी हो। अब आपको जटे वाले नारियल में एक लाल कपड़ा बांध देना है। लाल कपड़ा को मौली धागे से बांध दीजिए, उसके ऊपर माता रानी जी की चुनरी रख दीजिए। इसको कलश के ऊपर आपको रख देना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, चौकी के पास जो नारियल रखा जाता है वो लिटा करके रखा जाता है। तो नारियल का इस तरीके से नियम का पालन अगर आप करते हैं तो मान के चलिए माता रानी जी की असीम कृपा आपको प्राप्त होगी। दोस्तों, नंबर तीन जो नियम आपको हमेशा पालन करना होगा नवरात्रि के दौरान, वह है लौंग का नियम। दोस्तों, लौंग माता रानी जी की पूजा में हमेशा इस्तेमाल किया जाता है। कहा जाता है कि लौंग का इस्तेमाल करते समय लोग एक बहुत बड़ी गलती कर बैठते हैं और इस बात का वो ध्यान भी नहीं देते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो पूजा होती है वो खंडित हो जाती है। तो लौंग को लेकर के क्या नियम है, चलिए आपको हम बताते हैं। देखिए दोस्तों, लौंग का इस्तेमाल हर धार्मिक कार्य में अवश्य ही किया जाता है। कहा जाता है लौंग का उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है और लौंग के द्वारा की गई पूजा से हमारी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। तो जब भी आप किसी भी पूजा में, चाहे माता रानी जी की पूजा हो या कोई भी शुभ कार्य की पूजा हो, उसमें जिस भी लौंग का आप इस्तेमाल करें, लौंग हमेशा फूल वाली होनी चाहिए। और बहुत से लोग क्या करते हैं, जो पीछे की डंडी होती है लौंग की, वो टूटी फूटी होती है, उसको भी पूजा में इस्तेमाल कर लेते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही अशुभ है, कभी भी पूजा में टूटी फूटी लौंग इस्तेमाल नहीं की जाती है। दूसरा, हमेशा फूल वाली लौंग ही का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, नियम नंबर चार, तुलसी के पत्ते कभी भी माता रानी जी की पूजा में इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। कहा जाता है कि माता दुर्गा जी की पूजा में तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल करना वर्जित माना गया है। वैसे जो तुलसी का पत्ता होता है वो भगवान विष्णु जी का स्वरूप माना जाता है। कहा जाता है कि तुलसी के पत्ते का भोग अगर भगवान विष्णु जी और हनुमान जी महाराज की पूजा में ना लगाया जाए तो माना जाता है उनकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। लेकिन धर्मशास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है कि माता रानी जी की पूजा में कभी भी तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बहुत से लोग ये बात नहीं जानते हैं, लेकिन आप ये बात जान लीजिए, कभी भी माता रानी जी की पूजा में आपको तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल नहीं करना है। दोस्तों, अब जो हम आपको उपाय बताने आ रहे हैं वह बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए, माता रानी जी की पूजा में आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करें, चाहे दिया हो, नारियल हो या किसी भी चीज़ का, वो खंडित नहीं होनी चाहिए। माता रानी जी की पूजा में कभी भी लोहे की थाली और प्लास्टिक की थाली से पूजा नहीं करना चाहिए। प्लास्टिक की थाली क्यों? जो प्लास्टिक की थाली होती है वो चाइना वगैरह में बनती है, ये चाइनीज़ थाली होती है। इसमें हड्डियों की राख का इस्तेमाल किया जाता है और इसका इस्तेमाल माता रानी जी की पूजा में करना बहुत ही अशुभ माना गया है। तो दोस्तों, माता रानी जी की पूजा में इन नियमों का आपको पालन करना है। इन नियमों का अगर आप पालन करते हैं तो मान के चलिए माता रानी जी की आपको असीम कृपा प्राप्त होगी और आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे। माता रानी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में आपको कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। इसलिए दोस्तों, आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माता रानी।